प्यार जिसमें विश्वास महत्वपूर्ण स्थान रखता है उसमें यदिव्यक्ति को धोखा मिले तो यह एक चुनवती पूर्ण समस्या है लव मेट्स के बीच भले ही बहुत प्यार क्यों न हो लेकिन धोखे का डर उन्हें हमेशा सताता है अगर किसी रिष्टे में आपको धोखा मिलता है तो वे हैसी स्थिती होती है जो आपको दुविधा में डाल देती है उस समय आपको समझ नहीं आता कि आप क्या करें और कैसे अपने रिष्टे को बचाएं कई बार आप अपने पीट पीछे चल रहे धोखे से अजान रह जाते हैं क्यूंकि आपको पता नहीं जलता कि हो क्या रहा है ऐसे में आप कुछ संकेतों से पता लगा सकते है कि कहीं आपका पार्टर्नर आपको धोखा तो नहीं दे रहा रोज के रूटीन में बदलाव रोज के रूटीन में निरंतर आने वाले बदलाव भी पार्टर्नर के आपको धोखा देने का संकेत हो सकते है अगर आपके पार्टरनर के रूटीन में अचानक बिना किसी वज़े से बदलाव आते हैं तो यह धोखा भी हो सकता है जैसे आपका पार्टरनर आपके साथ अपनी भावनाएं सारजानन करें या कम बात करें इसके आलावा आपके पार्टरनर का आप में रूचिन रखना या बेवडर आपसे लड़ाई करना धोखे के संकेत हो सकते हैं व्यवहार में बदलाव पार्टरनर के आपके प्रती व्यवहार में भी बदलावाना भी धोखे के संकेत हो सकते हैं हर बात पर अपनी सफाई देने के आलावा उनके स्वभाव के विप्रीत कुछ नए शौक पैदा होना खुद पर ज्यादा ध्यान यदि आपका पार्टर्नर आपको धोखा दे रहा है तो वेह पहले के मुकाबले आपसे ज्यादा खुद पर ध्यान देगा और वेह ज्यादा से ज्यादा अच्छा दिखने की कोशिश करेगा यह धोका देने का संकेत हो सकता है आपके प्रती रूची कम होना यदि आपको लग रहा है कि आपका पार्टर्नर आपमें रूची नहीं ले रहा है या आपके लिए उसके पास समय नहीं है यह कारण हो सकता है कि उनका ध्यान कहीं और है जरूरी नहीं यह धोखे का ही संकेत हो हो सकता है कि आपका पार्टरनर किसी बात को लेकर टेशन में है या कुछ और वजह भी हो सकती है लेकिन अगर इस सब के साथ आपका पार्टरनर कोई फैसला लेने में आपसे आपकी राय नहीं पूछते आपसे अपनी बाते शेयर नहीं करते तो यह धोका देने के संकेत हो सकते है